तो यह विल्डिंग में अब दिसकर्स अबाउट तर बुल्स ट्रेंज की लग के लिए थी उसमें हमने बुल्स ट्रेंज की लग जो है प्रेविश सेशन में लेकि दी तो मैं उसके थोड़ी फ्यूप पॉइंट आपको रिमाइड दोगाँ ताकि आपको रिपाँ हो जाए जो उसे जमीन वे खाई यानिके लिए ट्रेंज की बना के मना जाती है उसकी स्क्राइफ होती है अब उसमें बारा कंपाट्मेंट है या चैम्बर्स सबसे प्याली चैमबर है वो उसके बाद तू थी फॉर एढ फाई यानिकी या चाछ चैंबर हम प्री हिटिंग और ब्र यह चार चैंबर हम खुलिंग के लिए यूज करते थे और लास्ट के बाजों में था यानि की चैंबर में अब यह चैंबर में यह रिख चैंबर में यह चैंबर में प्रोवाइड जेते हैं यानि कि वह जो डेमपर्स है वह 150 mm थिक था और जूसरे हम ब्रेक से भी बनाते हैं और उसे जो फ्लास्टर करते हैं वह और विट्टी से करते हैं ताकि अंदर फुले कि बना रहे हैं और बहर वह जो हीट है बजाएगा फिर जो यह प्रोसेस कैसे कैसी कैसी के डाओ नोग होती है वह में देखा था अजब फ्यूल हम चारकॉल यूज करते थे पावर फॉल तरीके अब देखो फ्यूल जो है 170 थाविशेट 200 kg per day वेष्ट होता था वार उसमें त्वार उसमें चला जाता था ब्रिक का प्रटक्शन जो है वो लगें 20,000-20000 ब्रिक ये बूल स्ट्रेंश के लग में बना सकते हैं ये सब हमने देखा था कि क्या क्या होता है क्या-क्या पते नहीं है तो यह उस्कार फैर्ट्रोबेकि तो आज हम उसी स्रैड़िकर लेगे कि उसी सेरीरिसस की दूसरी जो है हमारी किल हम सी उसकी conservative अएक इस हम सिरीस की दूसरी जो है हमारे किलन को इसकी बात करने जा रहहने जारहegt है Of man's killer तो आज देखने जा रहा है Orman's killer Oh God आज माई यह किलर हूँ है सिसके आज़से कहां है उसका सब्सक्रा एंग करें इसका ठीक कर लें होगा है उसका सिर्फ उसक्यलिव राओन है तो होता है उसमें पीट्रेक कमपानेट होता है जैसे कि बुल स्ट्रेंज में लेकित उसमें जो ड्रॉब एक्स टेंशे रिजालने के लिए यह किलन में थोड़ा सा मोडिफिकिशन आया होगा वही हमको मार्क कर रहा है वही हमको सीखना है वाकि सब चैमबर ऐसे के ऐसे ही है ट्वैल चैमबर के बनती है तेको कंटिनियूस कि लिए यह सेम पिटन है कि एक से बाराच एंबर में आपका जो बूली होगा ड्राइग होगा वह सब बढ़नी होगा वह सब इसमें ही होगा तो कंटिनियूस के लिए यह क्ट्वैल चैमबर होती है यह आपको याद रखना है तो तो कटनल फिरन में तो ऐसे कुछ होता रही हो तो चोड़े से शॉट्राट दी है लेकिन आपको चुपित पी यह दुनों यह पूछते रहे एक तो बूल स्क्राइच और यह दुसरा बॉपमेंट के लिए तो आप देरे देरे पढ़ते हैं वाफमेंट के लिए जो है वह जमी लिए जो होता है उससे उपर बनाता है तो तो और सरकुलर को और हिए कट विए सथे रही है बहुता है एलो सब्सक्राइच और वोल रहा है ओंपत्रेस आप अ głos कि ऐन गुण में लिए गर झालब्लीन नतों से लए है और उसना जो से उता है था हो इस आप रघक का है अब हम दकार ह। और उसको कि या होता है कि एक सेंडरल चीनल ही होती है इक जिद्र चीनन आधक ! सेंडरल चीनल तेंगर होती है अरांट ऊब रोड़़वची दिने क्ंपोरेंट्स और चम्पर्स अब कॉंपोरेंट पे लिक से क्यों चेम्बर्स भी लिखी नहीं हो यहां पे लिख जैसे घ्रेट कर रहें चैंबर यानि तो उसे चैंबर बोलना ज्यादा रिच प्राइगा अराउंड पर चिंदी वेल चैंबर साथ तर्श्ट रखेंगे अब देखो रहे जो चैंबर होगा उसमें क्या होगा इसका में डॉर और अदर जो हमारा को मिनिकेटिंग करने के लिए को मिनिकेटिंग दोर होगे और बाहर के साइट में दोर सुखे अभी मैं आपको बता होगा पता नहीं चलेगा लेकिं आप इसकी जब फिगर ट्रॉपर अब देखो इसमें इसमें बहुता है चैकल जो होता है पावडर फॉर्म में होता है ऐसे फ्यूल तो यहां के लिए फ्यूल पावडर बाल अब देखो रिक जो चिमिनी होती है इसके उपर से जो दुहां होता है जो हमारा फ्यूल है उसे अंदा ले जाने का भी अरेजमें होता है और जो पूरा ऑप्रेशन के वो सेम ही है पुरा लेकि पहले यह तिक से पंड़ लेकि उसका सेम चोड़ जा वो सब किलों होता है उसे ग्राउड अवर से उपर बनाते है तो यह एक में डिफरंस है आपक उसे गजने बनाते हैं और फीकमें करते हैं वह उसमें जो फूर यूज करता है बनिंग के लिए वह पांडर यह होता है आप बूल श्ट्रेंज देखो तो उसके भी पाउडर को यूज़ करते देगे और यहां देखो तो यहां भी हम पाउडर को भी एज़र फ्यूज़ करेंगे तो यह फिल्ट आपकी आउफमें स्पिलर का फोड़ा उकर्शक्शन कैसे किया जाता है अब मैं इसकी फिगर आप कि सेंट्रल ऐसे बना ही जाते है कि यूज़ों में चिपनेस मजा रहा हूँ हो आपको वामन रखी नहीं है यानि कि कही जगह पे जादा हूँ तो जगह भी कर्णों ऐसा नहीं रखना है तो यह होगी उसको दुसरा पार्ट और फिर रहुत हुए थर्ड लेयर बनाना है मे मेरे पास यहां पर दुसरे कोई फिप्टेंट नहीं है इसलिए में आज से मना रहा हूँ सुट्स लेकिन आपके पास जो भी इसके शेंटर ट्रॉकर नेगे इसके प्रणों आप उससे ट्रॉकर सकते हैं कि अधर कि अर्वाह तो है ऐसे बनाते है मेरा अधर को बनाना का मई नाफ के मिसन्ट कंपोनेन दिवीड़ब करके रहे जैसे यह कि मतीर शार्ट ऑफे और थे टरॉं जल सुसके पास है और हो हृ निर्दक पास होई है शे다는 कि और बनाने है एक जो थी होगे वैसे ही एक जो और ती एक जो और ती एक जो और ती तो यहां से रख रहाँ स्टैक्ट करें जो पर तो आपको के लिए एंगे लिए एसा उसा कर्शक्षन होता है हम जो यहां प्रापे उसको एक्सेंड करते रहे है और से अप्सक्राइब बनाओं पर हो और तो पर एकशन्ति इसका जो ज़िए अब हमम्में यहां से चालू करना है वांने एक तू पर यहां से करना है एक नाइन एन लेवन राई अब अरे जो पॉन्पोरेंट पुरता रहा है यानिकि अरे जो चैम्टर होगी है मैं अरे जो चैम्टर होगी है मैं इसे जो दूप बनाके है उसे हम में गोल बोलताए है मैं को अब है के में गोल बोलता है फिर अंदर क्यों के लिए यानि के पॉम्मिकेशन के लिए जो हमने यहां जो बनाया है वह और वह ऐसे तो चैम्टर बताया लेगिन ऐसे उसका जो रोता है तो यहां भी हम ऐसे दोर बनाते है जिससे हम कॉम्युनिकेटिंग दोर कहता है तो यह हो कि तयार है चिंगनी और यह जो अंदर के पॉर्शर है जो डबल डबल वैसे डबल डबल सब भी होते हैं लेकिन मेंने लिखाया ही है तो यह जो पोर्षन को होते है है उसे FLEWS होता है हम जो कि जो दुरवा-बुरवा और बुसम भीहीं हम उसे निकाल दें के लिए फ्ल्यूइ उंदर डालना के लिए जो यूजस करते हैं वह Camus उसे हम Flues बोलते हैं, तो यह आपकी पूरी होगे, आपकी जो Off-man Hillan है वो, उसमें कॉम्मिनिकेटिंग दोर, मेंडोर और Flues, यह तीन चीज़े आपको दिखानी है, तेन सेंट्पिलर शेप की रिंग बनानी है, फिर उसको ट्राइल पार्ट में डिवाइड कर देना है, मैंन यह आपको दिखानी है, कैसे होता है, जिसमें चैंबर 1 जो है आपका, चैंबर 1, फिर ऐसे चैंबर 2, चैंबर 1 में आपका rolling process होगा, यानि पूरी जो break होगी, वो उसे आप वहाँ रोड गएगे, आपके चैंबर 2, 3, 4, 5 में, यानि कि यह, 2, 3, 4, 5 में, आपका जो है, वो cooling, यानि कि drive और प्री हिटिव होगा, ति इसपर drive और प्री हिटिव होगा, प्री हिटिव के, drive और प्री हिटिव होगा, फिर चैंबर 1 number, 2, 3, 4, 5, फिर चैंबर 16, 7 में, आपका burning out break होगा, बर्विंग ओफ प्रिक होगा चैंबर नॉम्बर इस नाइब टैन इलेवन इसमें आपका कुलिंग ओफ प्रिक होगा और जो आपका लाश चैंबर दे वहाँ से ब्रिक्स का अनलोडी होगा तो ये जो चैंबर से इसे वर्क आट होता है वह तो आमने पहले भी लिखा था वहाँ भी सेम था यहाँ भी सेम था तो ये खाली रिवीजन जैसा होते है आपका तो उन्हें देखा कि कैसे चैंबर वाइस उसे अलग इलग पार्ट वे डिवाइड करते हैं तो यह हो गया आपके आपका पहला क्वेशन आपके वीडियो में पता करना चाहता हो कि यह जो हॉफमेंड है उसकी शॉट्रोट लिखनी है देखो शॉट्रोट आपको पूसे तो आपको लिखना है पहलो उसका करस्ट्रक्शन कैसे हुआ फिर उसका वर्किंग कैसे होगा अपको लिखना है और यह आपको फिगर ट्रोट करनी है और चैमर्स इंडिकेट करनी है यह आपका पहला क्वेशन हो गया कि हॉफमेंड कैसे बनाते है यह आपके शॉट्रोट हो कि अब दूसरा क्वेशन जो आएगा उसके एडवांटेजीज होगे कि गुल्स्ट्रेंज के लग से यह किसके लिए यानि यह जो चैमर है हमारी यह हॉफमेंड के लिए वो कैसे ज्यादा वो आपका सेकेंड क्वेशन रहेगा कि उसके benefits आप लिखने है प्रेला question बोल्स्ट्रेंज की short cut लिखने है और दूसरा question उसके advantages लिखते है भीज़ा कुछे आपको उसके साम को से लिए अब दिखने है अब देखो इसपे जो arrows होओने दिखायाए वैसे process आसे टाउट होती है लेकिन जो हमारी air है वो ऐसे जाती है जैसे मैंने आपको पहले सुखायाता कि air का circulation जो यह चीपनीज होती है या चेमबर होती है उसको रुटी साइड से किया जाता है यानि कि और साइड से किया जाता है ऐसा कि क्योंकि यहां से थ्वैल वोकर की चेमबर से पूल ऐर इ céu से जाने देएंगे तो पहले वो क्या क्या क्याब तरही कि चीप वर्णिंग में से खिट और साइगी जाता है उसे यहां कूल कर देगे क्यक्किन फिल्ट फूल हो जाएगी air ब्रिक पूल हो जाएगी और आर हमारे गरब हो जाएगी फूर जो है वो बर्निंग में जाएगी और जादा गरम होगी है तो यह गरम हुई हुई है तो यह गरम जो हो गई है आपके जो 2,3,4,5 component में पुरी हिटिक के लिए रखी हुई है ब्रिक उसे गरम कर देगी क्योंकि वो गरम है और लाश्ट में बंक से हम उसे एंट्रैप कर यानि कि वहा से एसी कट कर लेड़े तो ऐसी टैप से ऐसी पैटल से हमारी ओकमें पिरन जो है उसका डाप होताड है उसके प्रोसस ऐसे होती है और जो हम एर सेट्परेशन करते हैं वो एंटिकलोगवाइस करते हैं तो इतना देन रट रट रहा है आपके तो आब हम उसके बेनिफिट्स देखेगी कि उसके बैनिफिट क्यान है आप में के सबसे पहले में आपके सबसे पैरे में कि आपको बिल्ग यह तो आपको नहीं रुटता को आपको रहे होगे सबसे पहले भी है कर्वर्ट कलास करें आज बूद बूद इस तरी के बुछाना वह जी है फिर उसके बाद सेकेड्ट जो पॉइंट है जो होता है कि जो प्रीक्स का जो सप्ला होता है वो आपको पूरा का पूरा मिलता है सप्ला ओप्रिक इस कंटिनुएस तर्ड जो आपको पॉइंट होता है वो यह है कि आपको ब्रीक्टो ड्राय करने के लिए अलग कॉपोनेंट की ज़रूरत नहीं परती है आपको नहीं कर सकते हैं लो एनी कॉपोनेंट और एक्ष्ट्रा चैंबर नीडेड फॉर ग्राय ओफ ब्रीक्टो आपको एक अलग चैंबर की ज़रूरत नहीं करते हैं फिर फोर्थ जो है आपका पॉइंट वो यह है कि सब जो भी प्रीक्टो होती है कि यह है कि जो भी प्रीक्टो होती है वो सेवी बर्ण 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 एक सेंगे ज़िए ज़िए बहुत इंपरेंट पॉइंट है कि सेंगे बिट बर्न हो रहा है तो इससे क्या बंद पड़ता है कि जो हमने आगे क्लैप में देखा था कि जैसे हम पूर्भी तेम्परेचर पर गरम कर देख तो क्या होता था उसमें ओवर बंद ब्रीक मिलते थी हमको ऐसा इसे कंटिन्यूस किलं के किस्से में है किलं के किस्से में नहीं होता की उस पे FUEL कम यूज़ होता है, FUEL USE इस LOW, पर LOW FUEL यूज़ होता है. पर 6 जो आफका POINT है, FUEL LOW USE होता है, उन तो DOOR में सेम ही है, आफ जो 6 POINT है, वो, यह है, जो आफका सबसे BENEFIT आफका POINT है. नेको, GOL STRENGE में क्या होता था? ओडसला मोट्स वालि सीजन के लिए उपर चत नहीं तो हम मसु valleys में उसे यूजज भी कर सकते हैं वो जो ठीड़ बक्ता उसे यहां सतालिया इया है हमारे आखमेन की लग्ड में, आखमेन की लग्ड में उपर सालिंग तो तो हम मॉनसुन में भी इसे यूज कर सकते हैं, और ब्रिक का एक्रक्ष्चन कर सकते हैं, okay? स्लेलिक is available, so we can use, so we can use, in monson season, monson also, okay? तो हम monson season में भी इसका यूज कर सकते हैं, बिसका जो अब जो को एज बो तो हमने समें च्विति कि है देको फर्स क्लास ब्रिक हो थी उस सब से जयादा प्रोंस यह यादि की, फ़र्स क्लास मेरी सिर किया संप्रून. प्रिक्स पर से आप इसे यूज़ कर सकते हो पर इसके डिसद्वर्टिक्स जो है वो यह है कि एक तो इसका इनिशन पर ज़्यादा आता है और वो तो जो भी निकले किया जा सकता है यह सब अड़र्टिजिस के आगे और दूसरा डिसद्वर्टिजिस यह है आपका कि यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रीम सुपरिजर की जरूरत पढ़ती है यानि महुएतवाले सुपरिजर की जरूरत पढ़ती है ओके यह दू डिसद्वर्टिजिस है तो इस आपका दूसरा क्रिशन है कि आपको अड़टिजिस लिखके बिजिनें पर जो है और दोनों की क्रिशन आपको यह व्यडियो के पूरा दिर होगे तो आपको मिल जाएगे। कुछुदेंस, thank you for watching and keep watching for updating videos of building material lectures और शावको छे मदे आप assignments भीट करवाना मेंको ना भुले यह आपके attendance के लिए जादा से लादा जबभी है कुछुदेंस, thank you